नमस्ते बच्चों, Ammu&You चैनल पर आप सबका प्यार भरा स्वागत, जहां मैं अम्मू आपको कहानी सुनाने के लिए तैयार बैठी हूँ। आज की कहानी बहुत ही प्यारी कहानी और नाम है उसका Pyar ka Bandhan. Pyar ka Bandhan तो बहुत ही प्यारा बंधन होता है, है ना? आप सब लोग किसी न किसी से प्यार करते होंगे, बहुत ज्यादा प्यार करते होंगे और उस प्यार की अनुभूति कितनी अच्छी होती है। वैसा ही प्यार इस कहानी में हमारे एक छोटे से लड़के Mohan का अपनी, अपने बाबा के साथ था। Mohan अपने माता-पिता और अपने दादाजी के साथ, जिनको वो बाबा बुलाता था, रहता था। तीनों के साथ Mohan बहुत ही खुश था, लेकिन अपने बाबा से वो बहुत प्यार करता था। बाबा भी उससे बहुत प्यार करते। दोनों घंटों घूमते, बातें करते, बाबा उसको कहानियां सुनाते, उसके साथ खूब सारा वक्त बिताते और उसके हर प्रश्न का उत्तर देते। Mohan इसलिए अपने बाबा के साथ अधिक से अधिक समय बिताता। पूरे गांव में दोनों घूमते रहते जब भी, भी समय मिलता, और चारों तरफ देखते देखते Mohan के पास सवालों के ढेर होते और बड़े प्यार से उसके बाबा उन सारे सवालों का जवाब देते। एक दिन Mohan के लिए उसके बाबा रसीले मीठे आम लेकर आए। Mohan को आम बहुत पसंद थे और Mohan और बाबा बैठकर आम की टोकरी लेकर मजे से उसका आनंद उठाने लगे। बाबा आम की फांक काट काट कर देते और Mohan और बाबा दोनों मजे से खाते। हमारा Mohan बोलता, बाबा आम तो मेरा सबसे पसंदीदा फल है, सारे साल नहीं मिलता, सिर्फ गर्मी के समय मिलता है। तो बाबा हंस के बोलते, हर चीज का एक वक्त होता है, सारे साल मिलने से तुमको इतना अच्छा नहीं लगता, सिर्फ गर्मियों में मिलता है ना, इसीलिए तुमको अच्छा लगता है। लेकिन बाबा ये आम तो आप बाजार से खरीद के लाते हैं, कितना मजा होता अगर आम का पेड़ हमारे अपने बाग में होता, उसमें आम लगते और हम वो आम जब मर्जी तोड़ते खाते, कितना मजा होता ना बाबा। हम्म, मजा तो होता।
बड़ा ही मजा होता। तो चलो Mohan, मैं कल ही देखता हूं, मैं तुम्हारे लिए आम का एक पौधा लाता हूं। Mohan बड़ा खुश हो गया। अगले दिन सुबह सुबह Mohan की नींद भी नहीं खुली थी। Mohan, Mohan, उठे कि नहीं, जल्दी आओ, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आया हूं। Mohan के बाबा की आवाज आई। Mohan बिस्तर पर अंगड़ाइया ही ले रहा था, दन्न से उठ के बैठ गया, भागता हुआ नीचे गया, सीढ़ियों से उतरता हुआ तो क्या देखा, बाबा खड़े हैं, हाथ में एक आम का पौधा लिए। Mohan तो खुशी से पागल हो गया। बाबा आप आम का पौधा लाए हैं, हम इसको अपने बाग में लगाएंगे। हाँ Mohan, इसीलिए तो लाया हूं, झटपट आओ, चलो हम लोग जाकर इसको अपने बाग में लगाते हैं। और Mohan और बाबा दोनों बाग में गए। बाबा ने एक अच्छी सी खाली जगह चुनी, खुरपी ली, मिट्टी खोदी, बड़ा सा एक गड्ढा बनाया और बड़े जतन से उस पौधे को उसमें डाल दिया और फिर से मिट्टी से गड्ढा भर दिया। Mohan से बोले, बेटा ये हमारा पौधा है, इसकी हमें देखभाल करनी है, पानी डालना है, नियमित रूप से इसकी सिंचाई करनी है, इसमें खाद भी डालना है, तभी हमारा पौधा तंदुरुस्त होगा और जल्दी जल्दी बढ़ेगा। जी बाबा जरूर, मैं इस पौधे पे रोज पानी डालूंगा और बहुत जल्दी इसमें फल आ जाएंगे। फल आने में थोड़ा वक्त लगेगा Mohan, आम का पेड़ रातों रात नहीं बढ़ जाता, कई साल लग जाते हैं। जब वो बड़ा होता है और फल देने लायक होता है। अच्छा, कई साल लग जाते हैं बाबा? हाँ बेटा, कई वर्षों में, थोड़े से ही वर्ष, तुम खूब मीठे मीठे फल पाओगे। तुम क्यों बाबा, हम दोनों खाएंगे, दोनों तोड़ेंगे और यही पेड़ के नीचे बैठकर खाएंगे। बाबा उसके सर पर प्यार से हाथ फेरते हुए बोले, Mohan पता नहीं मेरा, तुम तो जरूर खाओगे। बाबा तुम्हारा क्यों नहीं पता, तुम क्यों नहीं आम खाओगे? इसलिए Mohan कि देखो ना, मैं बूढ़ा हो चला हूं, पता नहीं तब तक जिंदा रहूं कि नहीं रहूं। अगर रहता हूं तो जरूर खाऊंगा और अगर नहीं रहता हूं तुम खाओगे, मेरे हिस्से की भी खाना। और हमेशा याद रखना, ये पेड़ मेरा और तुम्हारा पेड़ है, इसमें तुम्हारे बाबा रहेंगे। बाबा, ये कैसी बातें करते हो, मरने की बात क्या होती है? अरे बेटा, ये तो जीवन की सच्चाई है, कोई बात नहीं, लेकिन सुनो, ये पेड़ ध्यान से इसकी देखभाल करना, बहुत जल्दी बढ़ जाएगा और बड़ा सा वृक्ष हो जाएगा, उसमें बहुत सारे पक्षी आएंगे, घोंसला बनाएंगे, कोयल आएगी, कितनी मीठी गाती है कोयल, कू, कू, घोंसला बनाएगी, उसमें अपने अंडे देगी, छोटे छोटे नन्हे नन्हे बच्चे होंगे। तुमको ये सब देखने को मिलेगा। ये पेड़ जो होता है ना, कितने सारे पक्षियों के लिए आश्रय का जगह बन जाता है। सबको यह आश्रय देता है, किसी को मना नहीं करता। बच्चे इस पे चढ़ चढ़ कर खेलते हैं और माँ से कह देना इसमें झूला भी लगवा देगी, झूला झूलना। अरे वाह, ये आम का पेड़ तो बहुत ही अच्छा पेड़ है ना बाबा? हाँ बेटा, और पता है तुमको आम का पेड़ सबसे महत्वपूर्ण क्यों है और आम का ही क्यों? कोई भी पेड़ हमें शुद्ध वायु देता है, जिसको हम सांस लेते हैं, तंदुरुस्त रहते हैं, है ना? और हम जो गंदी वायु छोड़ते हैं वो सब अपने आप पी जाता है। अरे पेड़ से तो लकड़ियां भी मिलती है ना बाबा, सब कितनी कितनी चीजें बनती हैं लकड़ियों की, लेकिन आदमी पेड़ काट देता है। क्यों बाबा? बेटा, वृक्ष हमारे मित्र होते हैं, वो बड़े ही फायदेमंद होते हैं, उनका हर भाग हमारे लिए फायदेमंद होता है। लेकिन लालच में आकर बिना बात के लोग इस फायदे को भूल जाते हैं और खुदगर्ज बन जाते हैं और बेवजह वृक्ष काट काट कर लकड़ी के लालच में बेच देते हैं। बड़े बुरे होते हैं ऐसे लोग बाबा। कोई बात नहीं, तुम मत ऐसे बनना, तुम इस बात को याद रखना कि वृक्ष हमारे मित्र हैं। और पता है, आम के पेड़, आम का जो फल होता है उसमें गुठली, गुठली से पिपनी कौन बजाता है? अरे हाँ बाबा, मैं तो पिपनी भी बजाता हूँ। और पेड़ के पत्तों से, यही आम के पेड़ के पत्तों से पूजा होती है, है ना? माला बनाई जाती है और दरवाजों पर लगाया जाता है।
शादी पे, पूजा पे, सभी शुभ काम में, है ना? हाँ, पुष्पा दीदी की शादी में देखा था पड़ोस में। आम के पेड़ से पत्ते काट काट के सब टांगे गए थे। कितना अच्छा ये वृक्ष होता है ना बाबा। हाँ बेटा। इस तरह से रोज Mohan अपने बाबा से बातें करता। अचानक एक दिन बाबा बीमार पड़े और बाबा ईश्वर को प्यारे हो गए। Mohan बहुत रोया, बहुत रोया, बहुत रोया, लेकिन उसे बाबा की बात तो याद थी कि ये आम का पेड़ Mohan तुम्हारा और मेरा है, हमेशा मैं इसमें रहूंगा, इसको प्यार करना। तो Mohan आम के पेड़ की और भी ज्यादा देखभाल करने लगा। स्कूल से लौटता, पूरी दोपहर आम के पेड़ के नीचे बैठकर अपना होमवर्क करता, पढ़ाई करता या कभी-कभी कहानी की किताबें भी पढ़ता। बहुत सारा वक्त वो आम के पेड़ के नीचे बिताता। पेड़ बड़ा हो गया था, उस पे कोयल ने घोंसले बनाए और दूसरी चिड़िया भी आके बैठती थी। तोते आते, गौरैये आते, कौवे भी आते, कबूतर भी आते, तरह तरह के पक्षी आते और Mohan उनको कितने ध्यान से, प्यार से खेलते देखता, चहचहाते हुए देखता। उनकी मीठी चहचहाट से पूरा पूरा बगीचा सुंदर कलरव से गूंज उठता। Mohan बहुत खुश होता और अपने बाबा को प्यार से याद करता। एक दिन Mohan स्कूल से लौटा और अपने किताबों को लेकर वो जैसे ही बाग में जाने लगा, देखा एक आदमी कुल्हाड़ी लेकर गेट खोलकर आ रहा है। हैं? ये भैया कहाँ चले आ रहे हो? आप कौन हो? मुझे साहब ने बुलाया है। कौन साहब ने बुलाया है? आपके पिताजी ने बुलाया है। क्यों? ये पेड़ काटना है। पेड़ काटना है? मेरे आम का पेड़ काटना है? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? चले जाओ यहां से, बिल्कुल चले जाओ, एक कदम आगे मत बढ़ाना। पिताजी, पिताजी, माँ, माँ, कहाँ हो आप लोग? ये कौन आदमी आ गया है? पिताजी और माताजी दौड़कर आए। माँ, आपने बुलाया इस आदमी को पेड़ काटने, आम का पेड़ काटने। पिताजी बोले, Mohan शांत हो जाओ, बात सुनो। तुम देख रहे हो कि ये आम का पेड़ कितना बड़ा हो गया है और कितनी मुसीबत की जड़ बन गया है। पिछले साल से आम लगने क्या शुरू हो गए, आफत कर दी। बाहर से लड़के पत्थर फेंक फेंक के आम तोड़ने की कोशिश करते हैं, वो पत्थर कभी घर के शीशे में लगता है, शीशा टूटता है। कितना हम इस बात की अनसुनी करें, चिल्लाते हैं, बच्चे भाग जाते हैं, फिर आ जाते हैं। और कल सुबह तो वो एक पत्थर आके तुम्हारी माँ के माथे पर लगा, देखा नहीं था, खून बह रहा था। जितना आम खाना होगा बताना, बाजार से लेके आऊंगा, ये रोज रोज की आफत मुझे नहीं चाहिए। पिताजी, ये आप कैसे कह सकते हैं, ये आम का पेड़ आफत है? पिछले साल से तो आम लगना शुरू हुआ, हम सब कितना आम खा रहे हैं, पास पड़ोस में बांट रहे हैं। और माँ, वो पास की काकी, बुआ, सब लोग यहाँ से मांग मांग के आम के पत्ते लेके जाते हैं ना माँ। हम लोग सब आम के पेड़ की छाया में बैठते हैं। बरसात में तुमने पिछली बार झूला लगाया था, तुम और मैं कितने मजे से उसमें झूले थे, कितना मजा नहीं आया था माँ। अब ये कुछ बच्चे पत्थर मार रहे हैं तो हम पूरा आम का पेड़ कटवा दें? पत्थर मार रहे हैं बच्चे, इसमें आम के पेड़ की क्या गलती है? सजा आम के पेड़ को क्यों? मुझे इस बात का जवाब चाहिए। गलती कोई करे, सजा कोई और भुगते। आम के पेड़ ने क्या गलती की जो उसको कटवाया जा रहा है? मुझे पहले इस बात का जवाब दीजिए आप लोग। और वो रोए जाए और चिल्लाए जाए। पिताजी और माताजी चुपचाप सुनते रहे। पिताजी बोले, बेटा इसका कुछ हल निकालना होगा ना। हल निकाल सकते हैं, लेकिन पेड़ को काटना हल नहीं है पिताजी। बाबा ने हमेशा कहा था ये हमारे सबसे प्यारे मित्र हैं, सच्चे मित्र हैं, इनको हम नहीं काट सकते। हल के बारे में सोच सकते हैं ना। अरे दीवार हम ऊंची कर देते हैं, ऊंची दीवार कर दीजिए जिससे बाहर से बच्चे पत्थर नहीं फेंक पाएंगे, वो देख भी नहीं पाएंगे आम। और जब आम इतने ज्यादा होते हैं हम आस पड़ोस के बच्चों में बांट देंगे ना, लेकिन हम आम का पेड़ नहीं काटने देंगे। माँ प्लीज, माँ प्लीज आप कहो पिताजी से, ऐसा आप नहीं कर सकते, ये मेरे बाबा हैं, ये मेरे बाबा और मेरा पेड़ है, हम इसको नहीं काटने दे सकते। माँ ने उसको गले से लगा लिया और बोली, Mohan तुम्हारी बात हमें समझ में आ गई, हमसे सच में गलती हुई थी, इसमें आम के पेड़ की तो कोई गलती नहीं है, वो तो हमें सिर्फ एक से एक फायदे देता जाता है। दूसरे की गलती की सजा हम आम के पेड़ को देने चले थे बेटा, बहुत भारी गलती हो गई। सही में पिताजी से उसके बोले, बोली माँ आप ना ये पूरी जो चारों तरफ की चार चार दीवारी है उनको ऊंची कर दीजिए, जिससे कि बच्चे पत्थर ना फेंक पाए। इतने ढेर आम लगते हैं, जब आम लगेंगे हम ऐसे ही सामने सब बच्चों को दे देंगे, तो उनको ऐसे तोड़कर खाने का मन भी नहीं होगा। और Mohan, मैं तुमसे माफी मांगती हूँ, सच में ये बाबा ने और तुमने लगाया था, इसको हम कभी नहीं काटेंगे। और पता है Mohan, कल चलो हम लोग बाजार चलते हैं, तो एक फल के और पेड़ लेकर आते हैं, उनको भी हम अपने बगीचे में लगाएंगे। हमारे बाग में अमरूद हो सकता है, केला हो सकता है, चीकू हो सकता है। माँ सचमुच तुम जाओगी बाजार और भी फलों के पेड़ लाओगी? ओ माँ, तुम कितनी अच्छी हो, हमारे घर में अपने बगीचे में कितने फलदार पेड़ होंगे। पिताजी भी आकर Mohan को प्यार करने लगे, बोले Mohan माफ कर देना, मेरे सोचने में गलती हो गई, कभी भी हमको पेड़ नहीं काटना चाहिए। हम तीनों कल बाजार जाएंगे और देखते हैं कौन से पौधे मिलते हैं फलों वाले, और हम लाके अपने बाग में लगाएंगे। Mohan इतना खुश हो गया और उस आदमी से उसके पिताजी बोले, भाई अब आप जा सकते हो, आपका कोई काम यहाँ पर नहीं है, हमें हमने आपको गलती से बुला लिया था। उसको सौ रुपए दिए और बोला, भाई कोशिश करना तुम भी पेड़ मत काटना। Mohan अपने माता पिता से लिपट गया। यही था Pyar ka Bandhan, बाबा का और Mohan का, Mohan का और आम के पेड़ का, Mohan का और उसके माता पिता का, सब लोगों के बीच में प्यार का ये सुंदर बंधन है ना। कितनी प्यारी कहानी है। हमें पेड़ों से सच में दिल से प्यार करना चाहिए। वो हमारे सच्चे मित्र हैं। हम कुछ भी करें वो कभी हमें नुकसान नहीं पहुंचाते। इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए और दूसरों को भी कहना चाहिए, जिससे कि दूसरों को भी समझ में आए कि पैसे कमाने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन गलत तरीके से पैसे कमाना, किसी को नुकसान देकर पहुंचाना, पेड़ काटना तो पेड़ को नुकसान पहुंचाना हुआ ना, वो भी तो जीव है।
हमें नहीं करना चाहिए। ठीक है, कहानी अच्छी लगी ना? बहुत अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब सबके साथ शेयर करिएगा और पेड़ों से बहुत प्यार करिए। बगीचा है तो पौधे लगाइए, पेड़ लगाइए, उनकी देखरेख खुद करिए। नहीं है गमलों गमलों में छोटे छोटे पौधे लगा लीजिए। वो भी नहीं संभव है तो जहां बाग है, बगीचे हैं, जंगल है, पौधों से, प्रकृति से प्रेम करिए। ठीक है, अम्मू को प्रकृति से बहुत प्यार है, पौधों से बहुत प्यार और आपसे भी बहुत प्यार। तो फिर से एक कहानी लेकर आएगी अम्मू जल्दी ही। तब तक अच्छे बने रहिए और प्यारे बने रहिए। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों, फिर मिलेंगे जल्दी।